नमस्कार B.S.C. पार्ट थर्ड में आज और्गेनो मेटलिक कमपाउंड क्लासिफिकेचन एंड इंपोटेंस लेक्षिर नमबर तीन रही क्या होते हैं और्गेनो मेटलिक कमपाउंड वे यौगिक जिसमें कार्बनिक समू सीधे किसी दातों से जुड़ावा हूं उसे क्लासिफिकेशन और ओर्गेनो मेटलिक कमपाउंड को मिली साथू कार्बन बंत की प्रकरति की आदार पर च्यार बागों में बाटा गया है आएने जोगिक, सहसरयोजी जोगिक, वीस्टाइनिक रत्क इलेक्तरॉन बंद जोगिक, और फॉर्थ हैं ऐलेक्तरोन निऊन, इलेक्तरोन डफिशेंट कमपाउन्स अपन्न्स नियौन जोगिक, अब यक्ष्ली क्लास में डिटेल में पढ़ा था, आएने जोगिक के बारे मे सहसर्योजी योगिक के बारे में और फिर उससे नेक्स क्लास में अपने लिया था डी-लोकिलाइज एलेक्ट्रॉन वॉन कंपाउंट के बारे में आज अपन लेंगे एलेक्ट्रॉन यूगिक क्या है इनकी विशेस्ताएं क्या है यह किस तरह से बनते हैं इलेक्ट्रोन यूण यूगिक वे यूगिक जिसमें सेंट्रल परमाणू का अस्टक अपूर्ण होता है इनमें सेतु बंदों के द्वारा बहुली करण से अनू का निर्मान होता है इसमें दो तरह की बंद पाए जाते हैं एक टू सेंटर्ड टू इलेक्ट्रों बॉंड और दूसरा प्री इलेक्ट्रों टू सेंटर्ड बॉंड इलेक्ट्रों नाम से पता चल रहा है ऐसे योगिक जिसमें इलेक्ट्रों की कमी हो कमी का मतलब जिसके केंद्रिय परमाणू ने आठ से कम 6 इलेक्ट्रॉन हो वे किलाते हैं इलेक्ट्रॉन यूगे जब किसी भी केंद्रिय परमाणू का अस्तक अपूर्ण होगा तो वो पास वाले कंपाउंड के साथ में अपना अस्तक पूर्ण करने के लिए सेतू बंद का निर्माण करेगा और जो सेतू बंद बनते हैं उसके अंदर 3-centered 2 electron bond बनता है कि पास वाले कंपाउंड के पास में भी केंद्रिय परमाणू पर इलेक्ट्रॉन की कमी है तो दोनों अपना अस्तक पूर्ण करना चाते हैं इसलिए दोनों ही सेतू बंद ब्रिद बंद का निर्माण करेंगे और यह जो सेतू बंद या बनाना बंद होता है वह थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रोन बंद प्रकार का होता है जैसे इसे एक एक एक्जाम्पल से समझते हैं प्वीलकी करन वा डाई मेराइजेशन हो गया जिसमें दो प्वा प्वास में जुडएवे हैं कि आपको यहां देखिये पहले अपन लेते हैं एक अलुमिनियम की बात करते हैं जब अपन एक aluminum की बात करते हैं, तो इस aluminum पर तीन CH3 लगेवे हैं, दो CH3 यानि जो corner पर CH3 लगेवे हैं, जो corner पर CH3 है, ये एक जैसे हैं, इसमें two centered, two electron bond बनावा है, ये जो तीसरा CH3 है, वो दो aluminum को परमानवों को आपस में जोड़ रहा है, तो जब दो aluminum केंद्रिय दातू को आयन को ये आपस में जोड़ेगा, तो यहां पर ये bridge की तरह सेतू की तरह कारिय कर रहा है, इस सेतू वाले बंद में ये बंद बनता है, three centered, two electron bond, इसी तरह से दूसर aluminum की बात करें, तो जो दो corner वाले CH3 है, उसमें तो पाया जाएगा two centered, two electron bond, और जो बीच में जुड़ावा CH3 है, वो दो aluminum को जोड़ने का काम कर रहा है, तो ये पाया जाएगा three centered, two electron bond, तो exam में आपको पूचा जाता है, electron immune या कास दात्रिक योगिक क्या होते हैं, उदारण सहित समझाइए, तो ये उदारण देकर अपने इसे समझा सकते हैं, next example लेते हैं, R4, lithium 4, CH3 whole 4, lithium 4, इस example में, जब lithium बहुली करण के द्वारा इस structure का निर्मान करता है, तो एक चतुष फलक्य सरचना सामने आती है, और चतुष फलक्य के चारों कौनों पर लीथियम परमानू उपस्चत है, देके इसे रोकी विए structure, इसमें देखो, लीथियम, CH3, लीथियम, फिर CH3, लीथियम, CH3, यानि चार जगह पर लीथियम लगेवे हैं, और चार जगह पर CH3 लगेवे हैं, तो जब अपन इसकी structure को ध्यान पूर्वक देखते हैं, तो एक चतुष फलक्य सरचना अपने सामने आती है, तो ये भी एक electron noon yogic है, जब लीथियम CH3 के साथ में बंद बनाता है, तो इसका अस्टकपूर नहीं होता, तो ये polymerization के द्वारा चार पर्माणमों के साथ में, चार yogicों के साथ में जुड़कर, CH3 whole 4, लीथियम 4 का निर्माण करता है, जो की एक stable electron deficient organometallic compound है, कार्ब दात्विक योगिकों का महत्व, कार्ब दात्विक योगिक अपने विशिस्ट गुणों के कारण से अच्कदिक महत्पूर होते हैं, अता एक महत्वपूर्ण साका कार्ब दात्विक रसायन के अंदर कर्थ इसका अध्यन किया जाता है। इनके उपयोग निमलिकित हैं। फस्ट उपयोग अपन लेते हैं औस दी में दवाई के रूप में। तो प्रमुक औस दिया और प्रयोगत दातू निम्प्रकार के औस द सब्सक्राइब के मर्क्यूर क्रोम है एच जी निम्हकی जिली की पार गयुएता को बनाई रखता है और स्फेनेमीन और्सनिक का एस का है यह सिप्लिसिस नामत विभारी या अफ्री की निंद्रालू रोग में काम में लिए जाती है प्राई अलकिल जर्मेनियम एंटी सेप्टिक के रूप में काम में लिया जाता है तिलिकॉन इसका उप्योग अध्योगों में इंड्रस्ट्रीम के अंदर किया जाता है तिलिकॉन रबड यह अक्रिया और जल प्रतिकर्शी होने के कारण से इसका उप्योग जैट विमानों के खेड़कियों और दर्वाजों आधी बनाने में प्या जाता है प्रेट्रा एथिल लेड अ प्यूक का उप्योग होता है कि अनुहसंदान में रिसर्च में फिजिकल साईंस में यह में यह में एने मार इस्पेक्ट्रो इसकोपी में रिफ्रेंज के रूप में किया जाता है अपने इनमार इसको पड़िती उसमें टियस और आग से बचाने में किया जाता है। इसी तरह से नेक्स्ट है अग्रिकल्चर, साइन्स, क्रिसी विज्ञान में वीजों के संक्रमन से बचाने के लिए एथिल मरकरी, क्लोराइड या फैनिल मरकरी वित्पन प्यूक्त किया जाता है, एलकिल तिन का उप्योग फंगस नासी में किया जाता है, उत्पेरक के रूप में काम में लिया जाता है, इसका सुत्र होता है, ट्राई एथिल एल्यूमिनियम प्लस ती आई सियल फोर, दमांगी हाइड्रोजिनी करण में विलकिंसन उत्पेरक आरेच पीट्स तरी का होल ट्राई सियल का उप्योग किया जाता है, और गेनो मेटलिक कमपाउंड जो जो कर नाम अपन सबने सुनावा है, आर एम जी, Алकिल मेजेशयम हेलाइड, यह जो हता है, सबने 11-12, BAC1-2, MR gördles,εται कर सब में पढावा है, आर एमजी एक से, जितने भी और गैनिक कमपाउंड है, एलकेर, एलकेर, एलकाइर, यानि जितने भी area जितने भी परे जितने एलकिम हि और्गेनिक कंपाउंड है उसका उत्सपादन उसका बनाने की विद्यों में आर एमजी एक्स ग्रगनार्ड रियेजैन ग्रीनियार अभीक्रमक का उप्योग किया जाता है तो अपन इस चैप्टर में ग्रीनियार अभीक्रमक का फॉर्मेशन और उसकी जितनी भी केमिकल रियेक्शन है उसके बारे में अपने को डिटेल में पढ़ना है और गेनो जिंग कंपाउंड और गेनो जिंग कंपाउंड सबने सुना वा है फ्रेक्लेंड अभीक्रमक तो और और गेरेनोजिंगक कंपाउंड का भी फॉमेशन और उसकी केमिकल रियक्षण क्या है, उसके बारे में डिटेल हैं, और गेरना लिधियूं कंपाउंड झो लीधियूं के ओ-म जी कमपाउंड ओते हैं, कार्बजात्विक योगिक होते हैं उनका भी निर्मान और रासाइनिक अभिक्रियाएं कौन-कौन सी है उसके बारे में अपने को पढ़ना है तो टोटल कितने नए कंपाउंड होगे तीन मेगनीशियम का ग्रीनियार अभिक्रमत जिंक का प्रेक्लेंड अभिक्रमत और और ओर्गेनो लीथियम कंपाउंड लीथियम के ओमजी कंपाउंड इन तीनों का फॉर्मेशन और जितने भी केमिकल रियक्शन्स है वो अपने को पढ़नी है अपर एक एक करके नेक्स्ट क्लास में इन्हें डिस्कस करेंगे थेंक्यू